अस्लाम अलेकुम आज़पन यत्ता नवी विशे मराथी कविता कर्मां का अकरा लेजिम बचो लेजिम आपने सभी ने देखा हुआ फिर भी मैं आपको बता दू के एक लकडी को पत्रे की गोर्रावंड की पत्रे लगे वोते हैं और यहां पर लकडी होने की वज़े से वो जो है खीचने की वज़े से हवास करते हैं तो इसे लेजिम कहते हैं आपने सभी ने देखा हुआ या कवितेचे लेखा कहे स्री बा रानडे यांचा परिचे स्री मनोरमा कावे संग्र दिवाडी ची डाली हे प्रहसन काड़े ची दाड़े दून हे खंड कावे कुम्पना वरून हे चाया नाट्य प्रसिद्धा हे सुगी चा दिवसात शेताम मदिल धान्याचे राशी पाहून शेतकरांची मने प्रफुलित होता आणी तो आनंद लेजीम खेडून शेतकरी वेक्त करता ते आनंद मैं वातावर्णाचे वर्णन प्रस्तूत कभी ते कभी ने केले आहे जिने जिस वक्त शेतकरी किसान बीजबोता है उस पर मेहनत करता है और मेहनत करने के बाद उसका अनाज तयार हो जाता है काटने पर आता है उस वक्त को सुगी कहते हैं और इस फसल को देखकर किसान बहुत खुश होता है और अपनी खुशी का इजहार लेजिम खेल कर डफ के ताल पर नाच कर वो वेक्त करता है हम देखते हैं के दिवस सुगी चे सुरूज आले ओला चारा बैल माजले शेत करी मन प्रफुल जाले चन खड़ खडचन ढुम पट ढुम लेजिम चाले जोराग कभी कहते है के सुगी का मैंने आपको बताया सुगी किसे कहते है के फसल तयार हो जाती है उसे सुगी कहते है तो वो दिन आजाता है बैल जो है गिला चारा खाकर माजले बोले तो तयार हो जाते हैं हालत अच्छी हो जाती है और किसानों का जो मन है दिल है वो प्रफुलित होता है खुशी मैसूस करता है इसलिए वो जो है डफ की ताल पर और लेजिम खेलते हैं और अपना खुशी का इजहार करते हैं दिव्टी फुर्फुर करू लागली पठक्यांची वर डोके डूलली रांग खेड़या खेड़न्या सजज़ आहली चन खड़ खडचन ढुमढुम पर ढुम लेजिम चाले जोराद कभी कहते हैं डिव्टी डिव्टी बुले तो छोटी मशाल फुर्फुर यानि उस मशाल की आग से जो हुने वाला आवाज है उस आवाज को फुर्फुर कहा गया है यानि जब छुटी मशाल जलती है उसे हवा लगती है तो मशाल से आवाज निकलती है फूर फूर करके पटकेंची वर डोके डूलली पटके फेटा यानि उसके जो है फेटे का कॉर्णर जो है वो भी हिलने लगा फेटे का जो छोर होता है वो भी हिलने लगा रांग खेडने या सज्ज जाहली रांग बोले तो कतार लाइन और खेलने के लिए तयार है और जाहली बोले तो तयार यानि लेजिम खेलने के लिए कतार तयार है और फिर वो जो है उसी डफ की ताल पर और लेजिम के आवाज पर वो जो है लेजिम खेलते हैं, अपने कुशी का इजहार करते हैं भर भर डफ तो बोले गोमोनी, डफ डफ बोले तो डफली याने चमडे से बनी हुई वाद्यर याने डफली तो वो किस से बनी होती है? चमडे से बनी होती है लेजिम चाले मंडल दरुनी बाजूस मागे पुडेवा कुनी चन खडखड चन ढुमडुम पर ढुम लेजिम चाले जोरात याने कभी कह रहे हैं कि इस चमडे के बने हुए डफ से लोग जो है, ये सौरी, किसान जो है, ये मंडल बोले तो गोलाकार, गोलाई करना ये गोल कतार में जो है, वो लेजिम खेल रहे हैं, आगे से पीछे, पीछे से बाजू, इस तरीके से वो इस लेजिम को खेलते हुए, अपना खुशी का इजार कर रहे हैं पहड जाली तारा ठकलिया, मावर तीला चंदर उतरला, परीन ठकला लेजिम मेडा, चंखर, खडचन, ढुम ढुम पढ़ ढुम, लेजिम चाले जोराद यह जो किसान है, यह अपने कुशी में इतने चूर है, मगन है, के सुबह से शाम हो गई, शाम से सुबह हो गई, फिर भी ओन नहीं ठके तारा ठकलिया, इसका मतलब जो है, के जो तारे थे, वो निकले भी और डूब भी गए, और मावर तीला, याने डूबने के लिए, चान क्या हुआ, डूबने पर आ गया फिर भी ये जो किसान है, ये नहीं ठके, और उनका लेजिम का जो राउंड था, जोर था, जोश था, वो आखरी तक शुरूर रहा और उन्होंने जो है, अपना खुशी का इजहार बहुत ही अच्छे से किया, और जिस वक्त इनका सुगी का दिन आता है, फसल काटने का डायम आता है, तो इन्हें बहुत ही खुशी मैसूस होती है, कि इन्हें जो है, जिस तरीके से आप लोग किसी आटवी क्लास में हो, न आपका रिजल्ट जब आने वाला होता है, और रिजल्ट आपके हाथ में होता है, और आप पास हो जाते है, तो आपका खुशी, आपकी खुशी जो है, वो बहुत ज्यादा होती है, ना जाने किसे फोन करके बताओ, ना जाने कब मैं घर पहुचू, मेरे वाले देन को बता बग़ोर उने, आपिस ए के लीजु़ आप लन्हीत सत्माप्राए़ का आइस न्याफ स्कूराईव्छ।